हेलो दोस्तों, नमस्कार। मैं हूं आपका दोस्त धनेश और आप देख रहे हैं krishak india Krishak bharat। किसान साथियों, आज के इस वीडियो में हम बात करेंगे मुर्गियों में होने वाली बीमारी इंफेक्सियस ब्रोंकाइटिस के बारे में, यानी कि जिसको आईबी भी कहा जाता है, उसी के बारे में आज के इस वीडियो में चर्चा करेंगे। तो हमारे चैनल में लास्ट तक बने रहिए और चैनल को कर दीजिए सब्सक्राइब, साथ ही साथ बेल आइकन को भी दबा दीजिए ताकि जब भी हम वीडियो बनाएं आप तक सबसे पहले पहुंच सके। तो चलिए आज की इस वीडियो को शुरू करते हैं। किसान साथियों, यह अति तीव्र रूप की बीमारी है और हर उम्र के पक्षी को हो सकती है। यह अति शीघ्र फैलने वाला रोग होता है और श्वास में इसको आप अनुभव कर सकते हैं। जब मुर्गी श्वास लेगी तब इससे आपको अनुभव हो जाएगा कि आपकी मुर्गी को इंफेक्सियस ब्रोंकाइटिस है और लंबी लंबी सांस लेगी और सांस लेने में उसको कठिनाई होगी, यह उसका एक लक्षण है। यह रोग सर्दी के मौसम में बहुत ही ज़्यादा होता है, फेफड़ों को इफेक्ट करता है। इसका जो कारण होता है, यह रोग वायरस के कारण होता है। यह कोरोना ग्रुप का वायरस है, याद रखें जो अभी कोरोना चल रहा है उसी ग्रुप का जो है एक वायरस है। यह प्रायः चार सप्ताह से कम उम्र वाले चूज़ों को ज़्यादा ग्रसित करता है, यानी कि जब आपके चूजे चार सप्ताह से छोटे होंगे तो उसको इफेक्ट या बीमारी ब्रोंकाइटिस की जो बीमारी है वो होने की ज़्यादा चांसेस रहेंगे। इसके फैलने का जो तरीका है वह है संक्रमित जो उपकरण है, यानी कि जैसे आप जो भी चीज़ उपयोग करते हैं अपने सेट पे, ड्रिंकर, फीडर या कोई अन्य बर्तन या तो कोई भी चीज़ हो सकता है, वो चाहे आपके पैर वैर से भी जा सकता है, दाना पानी आदि से और वायु से भी यह फैलता है। दोस्तों, ब्रोंकाइटिस बाहर से आने वाले जो व्यक्ति हैं उनके पैर में चिपक कर भी आ सकता है, या तो या कोई अन्य जंगली पक्षी है उससे भी आपके शेड में यह आ सकता है। क्योंकि अगर जंगली पक्षी है तो वो निश्चित रूप से वो तो कोई मेडिसिन नहीं ले रहा है, उसको अगर है तो वो उस वो आपके मुर्गी के संपर्क में आया तो समझ लिए उस वो अगर वो इन्फेक्टेड है तो आपके मुर्गियों को भी वो हो जाएगा। इसके लक्षण के बारे में हम बात कर लेते हैं। किसान साथियों, श्वास लेने में कठिनाई तथा श्वास में एक विशेष प्रकार की आवाज़ पाई जाती है जिसे गैस्पिंग रॉल्स कहते हैं। दोस्तों, इसके अलावा आँख और नाक से पानी बहता है तथा सूजन हो जाती है। चूजे छींकते हैं, हाँफते हुए दिखाई देते हैं। आहार उपभोग में कमी, यानी कि आपके जो चिक्स हैं वो कम फीड खाएंगे।
एल्बुमिन पतला एवं अंडा उत्पादन में कमी आ जाता है। अंडा में बहुत ही ज़्यादा कमी आ जाएगा अगर आपके मुर्गी, बड़ी मुर्गी को यह बीमारी होता है। अंडा का आकार भी कुछ अलग तरह का हो जाएगा और उससे आप उस अंडे को भी देखकर पहचान सकते हैं कि इंफेक्सियस ब्रोंकाइटिस हमारे मुर्गी को हो गया है। तीन से यह जो बीमारी होता है तीन से चार सप्ताह में सामान्य हो जाता है अगर आप मेडिसिन दिए तो। अंडे का असामान्य जो छिलका होता है वो हो जाता है, आपको मैं पहले भी बता दिया। और ये जैसे छिलका को आप देखकर पहचान भी सकते हैं। अधिकांश रोगग्रस्त चूजे मर जाते हैं और जो बच जाते हैं वे इस रोग को फैलाने वाले बन जाते हैं, यानी कि वो रोग के वाहक बन जाते हैं। अगर वही चूजे, वाहक जो चूजे हैं वो आपके सेट पे फिर से नए चूजे के संपर्क में आए तो वो दूसरे चूजे को फैला देंगे। कहने का तात्पर्य ये है कि जो चूजा इन्फेक्टेड है, यानी कि जो वाहक वाहक का काम कर रहा है, उसको वो बीमारी कुछ नहीं करेगा। लेकिन जैसे नए चूजे लाए आप और उस वाहक चूजे से फिर नए चूजे में वो बीमारी चला गया तो उसको इन्फेक्टेड कर देगा, उसको बीमार कर देगा, उसकी मृत्यु भी हो सकती है। किसान साथियों, इसके अलावा हम अगर उसका पोस्टमार्टम करते हैं उस चूजे का, तो श्वास नली में जो है रेडनेस आ जाती है, लाल लाल आपको दिखाई देगा। इस रोग के लक्षण Ranikhet के जो लक्षण है, Ranikhet जो रोग है उससे काफ़ी मिलते जुलते हैं। याद रखिए, Ranikhet का लक्षण और इस रोग का लक्षण जो है काफ़ी समान है, किंतु Ranikhet में मृत्यु दर बहुत ज़्यादा है। आपको पता होगा उसमें 80 से 100 प्रतिशत तक का मृत्यु दर होता है और इसमें 10 से 90 परसेंट, यानी कि 90 परसेंट तक एक वैज्ञानिकों का अनुभव है, 90 परसेंट तक भी गया है, लेकिन इसमें 10 से 20 परसेंट तक में यह कंट्रोल हो जाता है। दोस्तों, अब हम बात कर लेते हैं इस बीमारी की रोकथाम या तो ट्रीटमेंट के बारे में। साथियों, सबसे पहले इस बीमारी का जो रोकथाम है उसके उसको देख लेते हैं। साफ़ सफाई सबसे मस्ट है, इसमें साफ़ सफाई बहुत ही ज़्यादा ज़रूरी है। सब सफा साफ़ सफाई रहेगा तो आपके सेट पे जो है यह बीमारी नहीं आएगी। गैस न बनने पाए आपके शेड में, इसलिए वेंटिलेशन का भी आपको काफ़ी ख्याल रखना होगा, क्योंकि गैस से भी यह बीमारी, अगर गैस भर रहा है तो वो भी ये बीमारी आपके सेट पे आ सकती है। बिछावन का आपको बहुत ही ज़्यादा ख्याल रखना है, साफ़ सुथरा रखना है, क्योंकि आप लोगों को पता ही होगा बिछावन से बहुत ज़्यादा बीमारी फैलता है। बिछावन जहाँ इन सड़ा पानी गिर गिर के सड़ जाता है वो, तो उससे जो है बैक्टीरिया वायरस वगैरह पनप जाते हैं और उससे भी आपके मुर्गियों पे बीमारी हो सकती है। तो ये तो हो गई उसके कैसे आने से रोक सकते हैं। और अगर आपके मुर्गियों को यह जो बीमारी है हो गया तो उसके लिए हम आपको दवाई भी बता देते हैं। तो सबसे पहले आपको अगर आपकी मुर्गियों को इंफेक्सियस ब्रोंकाइटिस हो गया तो सबसे पहले आपको विरकान एस नाम का जो दवाई आता है उसको पाँच ग्राम एक लीटर पानी में घोल करके आपके मुर्गियों के ऊपर स्प्रे करना है, जिससे कि बैक्टीरिया वगैरह जो होता है, वायरस होता है, वो ख़त्म हो जाए। ऐसा दिन में दो बार करना है और तीन दिन तक आपको ऐसे करते रहना है। साथियों, इसके अलावा आपको Vaccifit V A double C I F I T spelling इसलिए बता रहा हूँ क्योंकि बहुत सारे किसान साथी बोलते हैं कि समझ नहीं आया, आवाज़ थोड़ा दब गया, ये हो गया, तो इसलिए मैं आपको स्पेलिंग भी बता दिया। वैक्सीफिट आपको एक ग्राम प्रति तीस किलो मुर्गी पे देना है। आपके मुर्गी अगर साठ के जी के हैं तो आपको दो ग्राम देना है। साथियों, वैक्सीफिट के साथ आपको देना है नियोडॉक्स, इसको भी एक ग्राम देना है तीस किलो वज़न पे। अगर नियोडॉक्स नहीं मिलता तो रक्षक पाउडर भी आप एक ग्राम दे सकते हैं। दोस्तों, ये तो हो गई मेडिसिन। और आपको वही इस दवा को उतने पानी में घोलना है जितने पानी को आपके जो चूजे हैं या मुर्गी है तीन चार घंटा में ख़त्म कर दे। ठीक है दोस्तों, पानी का आप खास रूप से ख्याल रखें, पानी कम भी ना हो ना एकदम ज़्यादा हो, जिससे कि दवा वो पानी को फेंकना पड़े और पूरा मेडिसिन जो है आपकी मुर्गियों तक ना जाए। तो इसलिए जितना पानी आपके मुर्गी पी सकते हैं उतना पानी आप दीजिए उस दवाई में, उस दवाई को उतना पानी में घोलिए। दोस्तों, इसके अलावा किडनी में अगर सूजन हो जाता है तो हिमालय सिस्टोन एक गोली आपको पीस करके पानी में मिलाना है। इसका भी वही डोज है, आपको एक टेबलेट को 30 केजी बॉडी वेट पे देना है। साथ ही साथ आपको इसमें चाय की पत्ती भी मिला सकते हैं अगर किडनी सूजन हुआ हो तो। दोस्तों, ये तो हो गई इंफेक्सियस ब्रोंकाइटिस के बारे में जानकारी। तो फिर मिलते हैं अगले किसी ऐसे ही बीमारी या कोई पोल्ट्री से संबंधित जानकारी के साथ अगली वीडियो में। और आपने अगर अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को कर दीजिए सब्सक्राइब और साथ ही साथ बेल आइकन को भी दबाना ना भूलिए, ताकि जब भी हम वीडियो अपने चैनल पर डालें तो सबसे पहले आप तक पहुंचे। तो ठीक है किसान साथियों, मिलते हैं फिर अगली वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।